हेलो एवरीवन, मैं अमन आपका स्वागत करता हूं हमारे channel knowledge I Q studio में। आज हम स्टार्ट करेंगे mixture and alligation, बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक। तो आज हमारा बिल्कुल बेसिक लेवल रहेगा, लेवल जीरो। तो पहला क्वेश्चन हम पहला क्वेश्चन हम करेंगे, if the average weight of class is fifteen K G and the average weight of another class is thirty K G. इसका मतलब अगर किसी क्लास का एवरेज वेट फिफ्टीन के जी है और दूसरी क्लास है उसका एवरेज वेट थर्टी के जी है, तो हमको फाइंड करना है नंबर फाइंड करना है find the ratio of number of students in both the classes. हमको दोनों क्लासेस के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का रेशियो फाइंड करना है। When the average weight of both classes is twenty five K G, हमको ये गिवन है कि दोनों क्लासेस का जो एवरेज वेट है वो ट्वेंटी फाइव के जी है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को mixture and alligation से कैसे सॉल्व करते हैं यह आज हम सीखेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं पहली क्लास का पहली क्लास का एवरेज वेट जो कि फिफ्टीन के जी है, फिफ्टीन के जी ले लिया हमने। फिर हम लेंगे दूसरी क्लास का एवरेज वेट जो कि थर्टी के जी है, थर्टी के जी। अब इसके बीच में हमको हमेशा इन दोनों का एवरेज वैल्यू निकालनी पड़ेगी, एवरेज वैल्यू रखनी पड़ेगी। अगर अगर पता है अच्छी बात है, नहीं पता तो हमको निकाल के यहाँ पे एवरेज वैल्यू ही पुट करते हैं ऑलवेज। लेकिन हमको इस क्वेश्चन में पहले से ही पता है कि एवरेज वैल्यू ट्वेंटी फाइव है, तो उस एवरेज वैल्यू को हमने यहाँ पे पुट कर दिया, यानी औसतन वैल्यू को। इसके बाद हमको ये एक स्टेप करना होता है। इसके बाद हमको इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको हमको यहाँ लिखना पड़ता है फाइव, और इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको हमको यहाँ लिखना पड़ता है टेन। लेकिन हमको इस बात का याद रखना है कि ये वैल्यू एवरेज वैल्यू जो है हमेशा इन दोनों के बीच की वैल्यू होनी चाहिए, मतलब किसी एक से बड़ी और किसी एक से छोटी। और कॉमन सेंस वाली बात है ये तो कि अगर एवरेज वैल्यू निकालेंगे किसी चीज़ किन्हीं दो नंबर्स का, तो उनके बीच की कोई वैल्यू ही उनकी एवरेज वैल्यू होती है। तो अब इनका हम हमको जैसे वैल्यू आ चुकी है फाइव और टेन, अब इनका सबसे रेशियो निकालने के लिए सबसे छोटी सबसे छोटे फॉर्मेट में उसको लिखना पड़ता है। तो इसको काट सकते हैं वन रेशियो टू, आप देख सकते हैं वन रेशियो टू आया, यही इसका आंसर है। तो क्लास वन और क्लास टू के नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का रेशियो है वन रेशियो टू। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमको दे रखा है the average weight of girls is forty fifteen K G, मतलब लड़कियों का एवरेज वेट हमको फिफ्टीन के जी दे रखा है, and the average weight of boys is thirty K G, boys का एवरेज वेट थर्टी के जी दे रखा है। तो हमको निकालना है एंड तो हमको इसमें पहले दे रखा है and the average weight of boys and girls both is twenty five K G, इन दोनों का एवरेज भी दे रखा है इसमें ऑलरेडी ट्वेंटी फाइव के जी। तो इसमें हमको पूछा क्या गया है, if the number of boys are twelve, अच्छा इसमें नंबर ऑफ बॉयज़ दे रखे हैं ट्वेल्व, तो हमको फाइंड करना है नंबर ऑफ गर्ल्स। तो देखिए ये क्वेश्चन कैसे करेंगे, बिल्कुल सेम पहले क्वेश्चन की तरह ही इस क्वेश्चन को करना है। पहले हमको ये गर्ल्स का वेट लेना है फिफ्टीन के जी, फिर हमको बॉयज़ का वेट लेना है जो कि थर्टी के जी गिवन है, और फिर इन दोनों का एवरेज भी वेट हमको गिवन है जो कि ट्वेंटी फाइव के जी है, तो ट्वेंटी फाइव ले लिया हमने से हाँ यहाँ पे। अब हमको इनका सिर्फ डिफरेंस लिखना होता है, तो फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस टेन, थर्टी और ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस फाइव। इसको हम काटेंगे तो वन इशू टू आंसर आ गया हमारा। लेकिन इसमें हमको क्या दे रखा है, if the number of boys हमको पहले से गिवन है जो कि ट्वेल्व है, और यहाँ पे हमारे हमने बॉय ये ये हमारा गर्ल्स का रेशियो था और ये हमारा बॉयज़ का रेशियो था, तो हमारा बॉयज़ की वैल्यू टू आई है रेशियो में, जो कि एक्चुअली में ट्वेल्व के इक्वल है, तो वन की वैल्यू क्या होगी, सिक्स। नंबर ऑफ गर्ल्स हमारी कितनी आ चुकी है, सिक्स। इजी इजी बहुत ही ईजी वे में आपको बताया गया है, इसलिए हम एक और क्वेश्चन देखेंगे अभी, एक और क्वेश्चन देखेंगे। इसमें हमको दे रखा है the ratio of number of girls to number of boys is one is to two. इसमें हमको गर्ल्स और बॉयज़ का रेशियो दे रखा है वन रेशियो टू, पहले से ही गिवन है इसमें। If the average weight of boys is thirty K G, अगर अगर एवरेज वेट बॉयज़ का हमको दे रखा है थर्टी के जी और and the average weight of both the boys and girls भी ट्वेंटी फाइव दे रखा है। मतलब इसमें हमको बॉयज़ का रेशियो दे रखा है और दोनों का बॉयज़ और गर्ल्स दोनों का रेशियो दे रखा है, बट इसमें हमको अब इसमें हमको निकालना है गर्ल्स का क्या रेशियो है, then average weight of girls is. देखिए इसको कैसे करेंगे। अगर इसमें पहले हम यहाँ पे गर्ल्स का रेशियो रखते थे, यहाँ बॉयज़ का रेशियो रखते थे, यहाँ दोनों का एवरेज वैल्यू रखते थे। अब हमको गर्ल्स का तो पता नहीं है, लेकिन बॉय का तो पता है ना, बॉय का तो थर्टी है और दोनों का एवरेज हमको पता है ट्वेंटी फाइव है, ये हमको दे रखा है गिवन, ये थर्टी यहाँ दे रखा है बॉयज़ का। और हमको इसके बाद जो रेशियो आता है वो हमको गिवन है, रेशियो यहाँ पे हमको गिवन है वन is to to. तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हमको ये वैल्यू निकालनी है। अब ये कैसे निकालते हैं, देखिए हमको ये पता है कि इन दोनों का डिफरेंस कितना है फाइव, जब यहाँ और ये वन की वैल्यू ही होती है ये फाइव, जब वन की वैल्यू फाइव है तो यहाँ से टू की वैल्यू क्या हो जाएगी टेन, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो जो वन की वैल्यू फाइव है और तो, तो यहाँ पे टू की वैल्यू टेन हो जाएगी। अब ये फाइव कैसे आया, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव जाएगा तभी तो फाइव आएगा, तो वही तो वैल्यू यहाँ आती थी और यहाँ पर रेशियो में वन के बराबर दे रखी है और यहाँ पर रेशियो टू दे रखा था, टू की वैल्यू टेन है। इसका मतलब है इन दोनों में डिफरेंस है फाइव का, तो इन दोनों में डिफरेंस होगा टेन का। तो देखिए ट्वेंटी फाइव में से टेन माइनस करते हैं तो हमारा फिफ्टीन आ जाएगा। अब हमने माइनस ही क्यों किया, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव से ये बड़ी वैल्यू है तो यहाँ पर जो वैल्यू होगी वो ट्वेंटी फाइव से छोटी ही होगी, इसीलिए हमने इसको माइनस किया। इसमें से इसमें से इसको माइनस करेंगे तो फिफ्टीन के जी यहाँ जो आया वही हमारा आंसर है। I hope आपको अच्छा लगा होगा आज। कल हम देखेंगे, अब इनसे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और भी इससे थोड़ा लेवल लेवल अप करके दिखाएंगे आपको क्वेश्चंस, बिल्कुल हाई लेवल तक जाना है हमको। ये हमारा फर्स्ट ये हमारी फर्स्ट क्लास थी। अगर आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, subscribe कीजिएगा और आगे के वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइएगा। Thank you.